नमस्कार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में स्वागत करता हूँ इस वीडियो में मुझे आप सभी स्टूडेंट के साथ कुछ important information share करना है यहाँ पर मेरे पास AIMS का जो official notification है generation of code और final registration के बारे में वह मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ ध्यानरे के यह वीडियो जो है उन सभी student के लिए है जिनोंने अभी तक AIMS में generation of code और final registration complete नहीं किया है तो यहाँ पर article में यहाँ जो notice है इसमें क्या लिखा है वह मैं आपको बढ़ कर बता देता हूँ अगर आपने अभी से generation of code नहीं किया है तो अभी आपको वापस chance मिलेगा और अब generation of code की last date 12 March 2019 है तो आपके पास काफी सारा समय है generation of code करने के लिए और final registration करने के लिए तो generation of code के बाद आपका final registration करना पड़ेगा उसमें 2 step आता है payment of fees और city choice यहनि आपका fees भरनी पड़ेगी final registration के लिए उसके बाद आपको choose करना है कि कौन से city में आप examination देना चाते हैं उसकी date भी यहाँ दी गई है तो उसकी date जो है same ही है 23 February 2019 से 12 March 2019 यानि आप generation of code और final registration एक ही दिन कर पाएंगे आज से ही शुरू हो चुका है और last date 12 March 2019 है ध्यान रखे है यह last chance है इस बार आपका date ना छुट जाए तो यह वीडियो हम यही समाप करते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो और ऐसे वीडियो और देखना चाते हो तो हमारे चैनल को like, share और subscribe कर दीजिए धन्यवाद